Welcome friends, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही powerful tool का combination जिसके basis पे आप अपना trading इंप्रूव कर सकते हो और आपके ज़्यादा तरड आपके favor में जाएंगे तो वो कौन-कौन से tool हैं जिसके basis पे हमको trading के निड़ने लेना है इसमें सबसे पहला है moving average channel moving average channel वैसे तो public domain पे ज़्यादा popular नहीं है बट अगर आप इसको use करते हो तो आपको clarity आ जाएगा कि ये कितना powerful है दूसरा है exponential moving average तो exponential moving average पे मैंने separate video बनाया हुआ है तो इसमें हमको exponential moving average को भी use करना है और तीसरा है super trade अगर हम इन तीनों tool के combination को use करते हैं तो definitely हमारा trading बहुत अच्छे दिसा में जाएगा इसको deep में समझने के लिए हम screen पे चलते हैं ये हमारा nifty का chart open हो गया है अभी जो chart है वो daily candlestick पे है तो हमको intraday के लिए अगर position बनाना है तो इसको हम 5 minute के chart में convert कर लेते हैं तो सबसे पहले इस chart को हम 5 minute के chart में convert कर लेते हैं ये हमारा 5 minute का chart open हो गया है अब इसमें मैंने जो 3 tool बोले हैं उसके combination को लगाते हैं तो इसमें सबसे पहला है moving average channel तो ये indicator slice में गए और यहां से हमने moving average channel को pick up कर लिया ये हमारा moving average channel का line draw हो गया अब इसका discipline यही है कि जब price moving average channel के उपर हो तो हमको buy side में जाना है अगर price moving average channel के नीचे है तो हमको sell side में जाना है ध्यान यही रखना है कि जब price moving average channel के बीच में हो तो ये no trading zone होता है तो यहां पे सबसे ज़्यादा लोग फंसते हैं जैसे जो लोग option buyer होते हैं उनको सबसे ज़्यादा तकलीफ इसी area पे होता है क्योंकि वो moving average channel के बीच में ही उसको entry कर लेते हैं और इस particular zone में क्या होता है कि price में movement लंबे समय तक नहीं आता है जो cash में trading करते हैं उनको भी पता होना चीए कि जब narrow channel में है तो इस समय बहतर है कि हम wait कर लें और जब price decisively moving average channel के उपर closing दे तब जाके हमको entry करना है तो moving average channel में सिर्फ हमको तीन चीज का धियान रखना है जब price moving average channel के line के उपर हो तो हमको by side में जाना है अगर price moving average channel के line के नीचे हो तो हमको selling का opportunity ढूणना है और अगर price moving average channel के बीच में हो या उससे चिपका हुआ हो तो उस समय हमको position को avoid करना है क्योंकि वहाँ पे एक consolidation का position बनता है अब moving average channel के साथ हम एक और indicator लगा देते हैं moving average exponential या EMA तो indicator slash में गय है और यहां से हमने moving average exponential लगा लिया यह हमारा EMA ड्रॉव हो गया है अब EMA में हमको थोड़ा सर setting चेंज करना है तो यह हम setting में गय है अब setting में 9 के जगा हम इसको 13 कर लेते हैं यह हमने EMA का setting चेंज कर दिया है तो EMA में हमको यह ध्यान रखना है कि जब EMA की line के उपर अगर price हो तो वह positive होता है मतलब उसके उपर जाने की संभावना ज़्यादा होता है और जब price exponential moving average की line के नीचे हो नीचे हो तो chances है कि वह price नीचे की और जाएगा अगर यह जो exponential moving average का जो line है उसी के बीच में अगर price का moment हो रहा है तो वह consolidation का निचानी है तो यहाँ पर आप देख सकते हो अगर आप EMA को moving average channel के साथ use करोगे तो जब EMA का line moving average channel के बीचो बीच हो तो clear है वो consolidation का निचानी है तो इस particular zone में हमको trade करना ही नहीं है तो जो भी इस particular zone में trade करेगा या तो frustration में गलट trade लेगा या फिर उसके profit होने की संभावना बहुत कम है हमको अगर इन दोनों combination को देखना है तो जब price exponential moving average का जो line है वो moving average channel के line को उपर की और cross कर दे तब ही हमको entry करना है या अगर हमको downside का position करना है या short selling करना है तो हमको यही ध्यान रखना है कि exponential moving average का line जब यह moving average channel को नीचे की और break कर दे तब जाके हमको downside का position बनाना है अब इसमें ध्यान रखने वाली बात यही है कि अगर यह exponential moving average का जो line है वो moving average channel की line को एक अच्छे angle के साथ cross करता है तो वो resilient होता है अगर उसको parallelly cross करता है या उसके जो line है उसमें angle बहुत कम होता है तो वो chances है कि इसका जो movement है वो limited रहेगा या थोड़ा सा ही movement आएगा तो अगर आपको इसके basis पे भी judge करना है कि यहां से movement बड़ा आएगा या छोटा आएगा तो वो आप जो moving average channel के line को यह में ने जो crossing किया है उसके बीच के angle को judge करके भी कर सकते हो तो यहां पे आप देख सकते हो कि moving average channel के line को एक sharp angle के साथ इसने cross किया है और जो price है वो moving average channel के उपर closing दिया है और यह जो candle है वो एक बड़ा candle बना है तो यहां पे एक संभावना बनती है हमारी entry की और यहां पे EMA ने भी हमको confirmation दे दिया है कि यहां से price उपर जाएगा और यहां का जो angle है angle भी बता रहा है कि जो price है वो बड़ा मूँ आ सकता है तो यहां पे हमारा entry बनता है तो अगर यहां पे आप देख सकते हो जो level है वो 16,500 का है और अगर इसके basis पे हम निर्णय लेते तो यहां पे जो position बन रहा है वो 16,707 का है तो 200 point का move आया है तो अगर यह में का line एक certain angle के साथ या sharp angle के साथ इसको cross करता है तो वो एक बड़ा मिशानी होता है अब यहां पे आप देख सकते हो exponential moving average का line है वो moving average channel के बीच में घुज गया है तो इस बीच में तो कोई moment आएगा नहीं तो इस बीच में हमको या तो profit book कर लेना है या बाहर रहना है कोई position को continue नहीं करना है तो यह दोनों combination बहुत ही powerful है अगर आप इसको practice करत हो तो definitely आपका trading बहुत अच्छे level पे चला जाएगा अब मालो आप इन दो टूल के basis पे अपना buying position बनाते हो तो मालो आप इस particular point पर buying position बनाते हो तो आपका stop loss क्या होना चीए तो stop loss जैसे ये candle एक बड़ा candle बना है जो decisively moving average channel के line को cross किया है तो इस particular candle का जो bottom है वो मेरा stop loss होग तो अगर इस bottom line को मैं अपना stop loss मान के अपना position carry over करता हूँ तो मुझे एक अच्छा profit हो सकता है अब इस tool को अगर further verify करना है तो super trend से आप verify कर सकते हो बट बहुत ज्यादा tool लगाने की ज़रुरत नहीं है क्योंकि अगर आप बहुत ज्यादा tool यूज करते हो तो आपको decision making मे दिक्कत होता है इसलिए minimum tool का उपयोग करना चाहिए जैसे ये दोनों combination खुद में इतना powerful है कि आपको हर दिन अच्छा खासा profit बना के देगा हर दिन एक बार तो जरूर मौका हैगा कि आप बहुत अच्छा profit बना हो आप बार बार trading करोगे या बार बार position लोगे तो उसमें नुकसान होने की संभावना है क्योंकि overtrading हमेशा dangerous होता है क्योंकि वो आपको psychologically एक barrier में बान देता है जैसे अगर आपने first half में uptrend देखा है तो second half में अगर downtrend का position बनता है तो भी आप downtrend का position नहीं ले पाओगे और आप हमेशा uptrend का position देखोगे और जैसी price में अप मूँ आनने लगेगा आप entry कर जाओगे और फिर वहीं से हो पलट जाएगा तो first half में तो आप profit बना लोगे second half में आप पैसा lose कर दोगे इसलिए अगर आपका first half में profit बन जाता है तो second half में trading ना करें तो बहतर है और अगर आपको first half में opportunity नहीं मिला है या market consolidation में है तब आप second half में trade continue कर सकते हो तब second half में जरूर आपको profitable trade मिल जाएगा अई हो आपको यह delivery पसंद आया होगा और मैं यकीन के साथ बोल सकता हूं कि अगर आप इस discipline को follow करते हो definitely आप profitable trader बन जाओगे अगर आपको यह delivery पसंद आया तो आप इसको like जरूर किजिए share किजिए अगर आपने subscribe नहीं share किजिए यहां तक तो हमने समझ लिया कि moving average channel exponential moving average अगर हम disciplined way में इस combination को use करते हैं तो definitely हमारा trading बहुत improve हो जाएगा यहां तक साथ में बने रहने के लिए धन्यवाद, thanks for present listening, see you in the next part, thank you